कि है यहां लोग सब्सक्राइब काफी हाय स्क्राइब प्रीच हुई है आफ्र टू इंट्रोडर सेंटर इन्टू दा पार्लेमेंट सो आज की वीडियो में हम देखें क्या इन गुस्पैटियों का बागा सिंग से कोई लिंक है और अगर कोई कनेक्शन है तो कैसे है क्या इन्होंने भी सेंग में प्रफॉर्म करने का ट्राइब किया है जैसे 1999 में बागा सिंग ने सेंटर लेजिसिटीव असेंबलें बोम फेका था जैसे कि मैंने आपको बताया है जो हमारे लोगसवा है जहां हमारे लोगमेकर्स बैठे होते हैं डिलेक्टल एलेक्टे वैड़नस दे आफ्टर टो मिस्केनर सेंटर दा पार्लेमेंट एंड हर्ल कनिस्टर ओफ कलर स्मोग पोली सोसीज ने मैंचिन किया है कि यह जो चारो एक्यूजड है यह एसोचेटेड हैं भी सोचल मीडिया पेज भगसिंग फैन कलब मीडिया रिपोर्ट सेक्टेड एंड जो सागर एंड मोल थे उन्हों नारे लगाये थे इंकलाब जिंदाबाद के अन भगसिंग आमर रहे जब वो कनिस्टर स्वेक रहे थे पार्लेमेंट में सोचल मीडिया प्रफाइल जो नीलम एंड सागर रिफ्लेक्टिड अज बोथ शो देर एड्माइरेशन तोड़्स फ्रीडम फाइटर भगसिंग सुगदेवतापर एंड शिवराम राजकुरू इसके चलते हैं हमारे भगा सिंग एज़ा पर्सनेलेटी पढ़ना काफी जाधा इंपोर्टन हो जाता है बिकोज यह मोटर्न हिस्ट्री का आपके काफी जाधा इंपोर्टन टोपिक है तो देखते हैं भगा सिंग भगा सिंग वास बोन इंटो इंटो सिख फैमिली 1907 इन बज के दिन पाकिस्तान में है इनिशली ही सपोटें महात्मा गांधी और नों कोपरेशन मुवमेंट को और गांधी विद्रो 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 दा मोमेंट इन द वेक ओफ चौरा-चौरी इंसिदेंट भगा सिंग टूर्टन टो रेवलुशनरी नेशनलिजम चौरा-च अंगेश अनाम्ड अकाले प्टेस्टर्स अन्चाना साहिब 1905वर। यह कफी सारे ऐटा है जले वाला बाग में सेक चर से एंज उल्रे न्चाना साहिब। सो इनका रोल देखते हैं फ्रीटम स्रगल में इन 1923 बगा सिंग जोइंड था नैशनल कोले लहोर विच वास फाउंड़ीड और मैनेश्ट बाइ लाला लाजपत्राय और भाई परमनंद 1923 में बगा सिंग नेशनल कोले लहोर जो फाउंड़ीड और मैनेश्ट बाइ था लाला लाजपत्राय भाई परमनंद 1924 बगा सिंग बगा सिंग बगा सिंग वापस आते हैं यह अपने क्लीक्स के साथ मिलकर एक मिलिटेंट यूथ और्गनेशिशन फाउंड करते हैं जिसका नाम था नोजवान भारसवा इन 1926 बगा सिंग एस्टेबलिश कॉन्टेक्ट वे सगा सोहन सिंग जोष और थू हिम दा वर्कर्स और पीसेंट्स पार्टी विच ब्रोट आउट आउट दा मंथली मैगजिन क्रितीन मिजब यह आपको ऐसा क्रोनोलोजी में पूछा जा सकता है ठीक है कौन से निकाली इन्होंने करे थी ठीक है और किस लेंगविज में थी यह पंजाबी में नेक्स्ट है इन 1927 वास फर्स्ट आरेस्टेड होंदा चार्जिस ऑफ एस्सोशेशन विद दा क्कोरी केस क्कोरी केस था क्कोरी कोंस्पिरिसी केस दा ट्रें रोबरी का एक आर्टिकल के वजा से रेस्ट होए थे पहली बाइन 1927 इन 1928 भगा सिंग चेंग दा नेम ओफ हिंदूस्ता रिपब्लिक एस्सोशेशन तो दा हिंदूस्तां सोशलिस्ट रिपब्लिक एस्सोशेशन यह कब नाम चेंग वादा 1928 ने किसने नाम चीए अच बगा सिंग फ्रॉम एच चारे टू एच चारे ठीक है तो टेक दा रिवेंच फो देथ ओफ लाला लाजपत्राए बगा सिंग एन इस एस्सोशेशन प्लोटिट दा सैसिनेशन अफ जेम्स ए स्कोड तो लाला लाजपत्राए की डेथ का कैसे हुई थी 1998 में हमारे यहां साइमन कमीशन साइमन कमीशन में एक एक भी इंडियांस ना होने की वज़ा से हमारे यहां प्रटेस्ट हुआ था लाला लाजपत्राए वह प्रटेस्ट को लीड कर रहे थे और उसी प्रटेस्ट में जब लाठी चार्ज हुआ तो उन्हें काफी इंजरीश हुई एड़ेंचली वह उनकी देथ होगी तो इसी डेथ का जो बदला लेने के लिए बगर सिंग एन उनके एसोशेट्स ने प्लोट किया कि हम जेम्स एस कोड की हत्या करेंगे जो उस टाइम सुप्रेइड थे पुलिस के बट उन्होंने गलती से मार दिया किसे जेपी सोंडर्स को इस इंसिदेंट इस लहूर कॉंस्पिरेशी केस 1929 यह भी आपको तैमिंग याद रखनी है कोरी कॉंस्पिरेशी कब हो था 1927 में लहूर अला 1929 में बगर सिंग ने बीके दा थ्रुया बॉम ओन एट अपर 1929 इंसेंटर लेजिसलेटिव असेंबली इन पोटेस्ट अगेस पासिंगेस पासिंग पॉब्लिक सेटी बिल्स एंट्रेड डिस्टोट जैसे के में आपको शुरू में विदाया था बगर सिंग ने बीके देट ने बॉम फेका था 1929 में वास नोट टू किल बट तो मेंग दाफेर एंड तो रिमाइंट फोरं गवर्मेंट ओफिस क्लोस एक्स्पाटेशन ठीक मार्च 1931 ठीक है आफ्टर दा हैंगी देर मोटल रिमेंस वर क्रिमेंट इन सिक्रेट इस एक्षिन एवोक्ट स्रॉंग रेक्शन फोन देन पीपल पर्तिकलर यंग्स्टर्स एंड मैनी वर मोटिवेटेट तो जॉन दा फ्रीडम सगल इसकी वजए से काफी सारे जो आपके लिए काफी साधा हैं पोर्फाट हैं सो दे में किल मी बड़ दे कैनोट किल माई आइडिए दे कैनोट करेश माई बोड़ बार याइडिव फिर्ट इसी के जलते उन्होंने सेंटर लेजिसलेटिव अशेंबली में बोड़ एका दा एरेवलुशन इसनोट स्वर bombs and pistols, the revolution's sword is sharpened on the batting stone of ideas revolution is an inalienable right of mankind, freedom is an imperishable birthright of all, labor is the real sustainer of society and I am full of ambition and hope and charm in life but I can renounce everything in time of need so उन्की दो important publications, वायम एन अथिस्त and एक ती, the jail notebook and other writings so बगा सिंह के related जो जो भी आपके exam point of view के लिए काफी ज़्यादा important था, वो सब नहीं हमने discuss किया, क्या उनका background था क्या उनका role था, freedom struggle में कौन-कौन उनके famous code थे, कैसे उनका execution हुआ, क्या उनकी important publications थी, जैसे वायम एन अथिस्त and the jail and the other writings, so thank you very much अगर आपको क्ला सची लगिया तो do like, share and subscribe channel